तो बहुत-बहुत खुद को भी एक प्राउट फील ऐसा लग रहा है चार सो वीडियो भाई सोचने में ऐसी लगते लेकिन चार-चार सो वीडियो फिल हाई गाइस गुड आप्टरनून तो फिल हाल प्रेंट मैं अभी अभी व्लॉग स्टार्ट कर रहा हूं कि सम्थिंग सा व्लॉग स्टार्ट कर लेते हैं कि अच्छका लॉग स्टार्ट करते हैं अब जा रहा हुआ है कि बना चलते हैं अभी तो गली में दूर-दूर तो कोई नजर नहीं आ रहा है, आप देख सकते हूं प्रॉंक हैस तो फिलहाल मैं आगा हूं घर और मैं अगया था उपर याञ झाने कर रहाए है खालक कर रहा है जर्दी फृर्दी पकरा है सब चीज काटना पड़ें तो छेली कट कर दें हैं इसाथ प्याज वहीं होगा तो लगगा है लॉक प्याज प्याज मीर्च तो है इथर लिकिन छोटा है तो और लाना पड़ेगा जा भी ढूना पड़ेगा पहले यह वेसट फैनली मैं काट रहा था प्याज और प्याज ने रुला दिया यार यह देख सकते हैं चोटा-चोटा कर रह था प्याज ये मुझे रूला दिया बई क्या इतना हाशू आ गया तो फिल्हाल कोई नहीं काट रहें यहागा भई मिर्ची भी कट करना बाकि है उसके ब तो अब बनाएंगे फ्रेंट्स ओमलेट्स प्याज और टमाटेश फ्रस काट कर लिए अब करेंगे चलिए कहां भी तो अगरम करते हैं पहले उसके बाद सिधा अपने ओमलेट्स बनाएंगे तो चलिए है फ्रेंट्स फिल्हाल ये देख सकते हैं अधर होगे हमारा तेल बनाते हैं हमारा एक इधर रखा पड़ा है ये रहा फ्रेंट्स एक अब बनाते हैं हम इधर देख सकते हैं चलिए एक भी मिल गया तो तो अब भी हो गया गरम तो चलिए फटा-फट से फ्राई करते हैं एकड़म इसके बाद खाना काएंगे प्रिए खाना सुबद नहीं तो चलिए करते हैं पहले है फ्रेंट्स तो फिर ये देख सकते हो हम निकाल लिए है एक इसको डालते हैं गिलास में क्योंकि हमें बनाना है फ्रेंट्स ओमलेट तो फिर हाल ये डाल लिए इसको भी डालते हैं ये भी डाल लिए हम इसमें इसको करते हैं यहाँ अब डालते हम इसमें थोड़ा से प्याज, थोड़ा नहीं, बहुत सारा प्याज, मिर्च, थोड़ा से टोमेटोस, यह रहा फ्रेंट, फारली हम डाल लिए, थोड़ा से हम बचाएंगे, थोड़ा से हम बनाएंगे पाउच, उसके लिए, तो यह फिलहाल ओमलेट के लिए होगा, इतना स याज पाउडर फोड़ा से डाल देते हैं मिर्च्क पाउडर अब इसमें डालते हुआ हलदी धनिया तो यह रहां और दाल दाल दी हम थोड़ा से जंदे थोड़ा से धन्या जो चलिए है अब इसको करना अच्छे से मिक्स फेट नाट पुर नहीं भूल गया नमक है कहां थैंड दालते हैं थोड़ा से नमक नमक स्वाधन साथ बाकी हो गया तो चलिए तवा हो गया है गरम तेल भी गरम हो गया तेल भी डाली है तो बसे इसमें डालते हैं कि अबयों हें या र हमारा अम लेड जो है वह मुथा द्हाएं डिखाता है आपको क्या ही मस्त लग रहा है यह देख सकते हैं अब डाले एकने की लिए तो चलिए थोड़ा वेट करते हैं उसके बाद खाना खाएंगे तो फानली मैं खा लिया खाना और क्या ही यार बहुत दिनों इसा तो फुल मिर्ची विर्षी डाला तो मजा गया खाके अब फिल्हाल मैं जोड़ा हूं दादी को उनको भी खिलाया मतलब आम लेट दूंकर करके पता नहीं कहां है चली FCC कहां गई दादी पता नहीं चली देखते हैं अएंगी फिल्हाल मैं खाल यह खाना मुझे शर्दी पकड़ा है यहां कुछ स्वाद नहीं है था तो फिल्हाल एक खाने को मन हुआ एक लाया बनाया खाया अच्छा लगा एकदम से तो फिर हल चलिए दादी कहां गई है पता नहीं पेट करना पड़ेगा या भी तो यहीं थी यार मैं गया तो आया तो यहीं इस पास बैठी थी धर गाड़ी लगया और पता नहीं अभी कहां चली गई त जिला रहीं ता वाज पता नहीं कहां गई है और मा डंस खेत बैस्ता टाइम आएगी माँ भी तो मत जामना करने के बाद भी चली जाती है मां आया क्या ही करिया उनका है तो 400 वीडियो 400 वीडियो मेरा complete हो गया 400 प्लस हो गया वीडियो मतलब तो यूटूब पर तरफ से आया था मतलब 400 वीडियो अप्लोट कर दिया आपने यह वारा मेल आया था तो 400 वीडियो में यूटूब पर अप्लोट कर दिया और आपको मेल को मैं दिखाऊंगा देख लेना आप बगल पर स्क्रीन सोट लेके तो देख लेना आप 400 वीडियो फाइनली हम यूटूब पर अप्लोट कर लिए तो बहुत-बहुत खुद को भी एक ट्राउट फील ऐसा लग रहा जार 400 वीडियो सोचने में ऐसी लख़ा लेकिन 400 वीडियो फिलाल अप्लोट करते हैं यह चैनल पे बहुत दिन समतलब और रहा है हो डाउनफोल का करण्य है तो और मैं कोई वीडियो अप्लोट नहीं कर पा रहा था यार कोई वीडियो फिर franc नहीं कर पा रहा था इसलिए मेरे चैनल में थोड़ा होता है क्योंकि मेरा चैनल में श्टाइक पढ़ गया था इसका रहा रहा था लेकिन व्लॉक्त अपना चल रहा था फिल हालो अब तो कंटेनिव नहीं आएगा फ्रेंड आएगा मतलब कब से लगा था मेरा मतलब दो तारिक से सायद मेरे दस ग्यारा बारा या संधिंग को ऐसा कुछ खुला है मेरा मतलब श्टाइक जो हटा है तो फिल हलाब आएगा इसी मंत मेरा पिछले मंत पढ़ गये था इसमंद खुल गया है तो अब कंटेनिव वीडियो आएगा तो चली कोई नहीं कि आई भ से जाएंगे हागी जो का देखा जाएगा यार मां आ गई खेट से और देख सकते हो मां का तभी ठीक नहीं है खेट मत जा बोलें फिर भी आगे सो गई है तो चलिए फ्रेंट्स देखते हैं खानवाना बनाना पड़ेगा हमें ही हमारा भी तभी खराब है इनको भी सर्दी प मत जाओ मार्ण जाओ लेकिन फिर मानती नहीं बात है फ्रेंट फानल यार हम सब्सब्जी मना रहे हैं दिखाते हैं आपको सब्जी कैसा बन रहती पड़ता नहीं वह भाई को यह देख सकते हो प्रेंट्स क्या ही अच्छा से लग रहा है बना रहे हैं अभी सब्जी भून आपको सब्जी बना रहे हैं अब बनने में थोड़ा रामसर इसको पकने देंगे थोड़ा देर के लिए और मा इधर झाडू लगा रही है खाना तो बना ली है मा सब्जी बस लेठ है हमारा रामसर बनने का सब्जी को इदिकत नहीं है अब बना लिए सब्जी खाना सब्जी तो फ्रेंड्स क्या ही बताया खाना सब्जी बनाना कोई बुरी बात नहीं है अगर नहीं बनाते कोई तो बहुत बात है लेकिन फिलहाल कोई नहीं है इसा चीज है मतलब बेज़ती होनी चाहिए क्योंकि जब तक बेज़ती नहीं होती है मतलब मन को मतलब ऐसा लगता है कि मतलब इस ठीरता रहता है मनूंण कहने का मतलब बेज़ती बनों अच्छी चीज है नहीं करना है दो हमने हिसाइए तो कोई नहीं हिसारा अभी नहीं हिसाब से और मान्मसा बैठ सब अडेक्ति तो देखते हैं कल जाने का होगा क्या होता है तो फिल्हाल अभी है हम घर में हैस तो फैनली हम खाना खाली है खाना खाने कवाद उठेने दवाई भी खाली और फिर अधर मा देख सकते हैं अधे घंटा हो गया सम्थिंग खाना बैठाई है तो यह तो यह तो बैठें हैं का कुछ नहीं मतलब मतलब नानी घर गई है सिस्टर उसको हाँ का नहीं कट गे फोन तो कट गे मा रख दीज तो माप हो देखा बात करूं करके तो फिल्हाद मोसी कॉल गी थी और जय कॉल गया था कौन है करके पूछ रही थी मा तो कड गई फोन तो कड गया तो अवो लाइट कड़ गया है स्वेटर नहीं पहना फ्रेंट्स और मालोग तो सब तो कई मैं निकला पहला बाहर साइड आज तुमकल है और काम कर रहा है अपने वीडियो एडिटिंग का काम कर रहा था फिलधार फिल्हाल भी मैं बाहर साइड हो और आज के दिन क्या ही बता है फ्रे आज जाने के नहीं हुआ घरी में थे तो घर में सब्सक्राइब करना कियोंकि व्लॉग आपको मिलते रहेंगे तर विलते हैं आपको जल्दी किसी नेश्ट लॉग में तब तक ले था टेकर बाई बाई